ओम शान्ती दस तीन दो हजार बाइस की साकार मुरली मीठे बच्चे भगवान जिसे सारी दुनिया याद करती है वह तुम्हारे सम्मुक बैठा है तुम ऐसे बाप से पूरा वर्षा ले लो भूलो मत प्राश्न बाप की श्रीमत पर यतार्त चलने की शक्ती किन बच्चों में रहती है उत्तर जो अपना सच्चा सच्चा पोता मेल बाप को सुना कर हर कदम पर बाप से राय लेते हैं बाप से राय ली तो उस पर चलने की शक्ती भी मिल जाती है बाप बच्चों को श्रीमत देते हैं बच्चे उस कमाई के पीछे यह कमाई मिस नहीं करो क्योंकि वह पाई पैसे की सारी कमाई खत्म होने वाली है हर बात में श्रीमत लेते बहुत खबरदार रहो समल कर चलना है अपनी मत नहीं चलानी है गीत छोड़ भी दे आकाश सिंघासन उम्शांती धारणा के लिए मुख्य सार पहला बाप समान निरहंकारी नम्रचित बनना है अपनी सेवा अपने हाथ से करनी है किसी भी बात में एहंकार नहीं दिखाना है दूसरा सर्विस के लिए सदा तैयार रहना है सर्विस के लिए स्वयम को आपे ही ओफर करना है कौड़ी जैसे मनश्यों को हीरे जैसा बनाने की सेवा करनी है वरदान संपन्नता के आधार पर संतुष्टिता का अनुभव करने वाले सदा तरप्त आत्मा भव जो सदा भर पूर्व संपन्न रहते हैं वे त्रिप्त होते हैं चाहे कोई कितना भी आसंतुष्ट करने की परिस्तियां उनके आगे लाए लेकिन संपन्न तरप्त आत्मा आसंतुष्ट करने वाले को भी संतुष्टता का गुण सहयोग के रूप में देगी ऐसी आत्मा ही रहम दिल बन, शुब भावना और शुब कामना द्वारा उनको भी परिवर्तन करने का प्रयत्न करेगी रुहानी रॉयल आत्मा का यही स्रेष्ट कर्म है स्लोगन याद और सेवा का डबल लौक लगाओ तो माया आ नहीं सकती ओम शान्ती आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा कई पल के लाओं